Hello all and welcome back again. इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ और भी Biotechnology से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स और कुछ टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड डिस्कशन। ये जो डिस्कशन है टर्म्स को लेकर के ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Exam में आपसे बड़े ही स्ट्रेट फॉरवर्ड तौर पे पूछ लिया जाता है कि what is the meaning of biosensor और what is the meaning of bioinformatics. तो ये जो हमारे पास में वर्ड्स होते हैं, टर्मिनोलॉजीज होती हैं, कीवर्ड्स होती हैं, उनको बड़े ही स्ट्रेट फॉरवर्ड तौर पे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। हालाँकि यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है वो दो तरीके की है। एक जो आपसे पूछा जाएगा डेफिनेशन के बारे में कि कोई एक वर्ड दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा ये किससे रिलेटेड है या फिर इसका एप्लीकेशन क्या है। यही दो टाइप के क्वेश्चन आपको नॉर्मली देखने को मिलेंगे इन योर क्वेश्चन पेपर। तो फटाफट जरा डिस्कस कर लेते हैं इन दोनों के ही बारे में कि आखिर में क्या-क्या चीज़ें हैं और फिर आगे के बात को हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एपिजेनेटिक्स के बारे में कि आखिर में ये जो एपिजेनेटिक्स है ये क्या होता है। नॉर्मली हम लोगों ने देखा कि हमारा gene with some genetic engineering, यानी कि कुछ हम लोग जब मॉडिफिकेशन करते हैं तो उसके बाद से यहाँ पर जेनेटिक चेंजेस आ जाते हैं। अब ये जो जेनेटिक चेंजेस है उसके लिए हमें अलग से प्रोटीन या फिर अलग से हमें कुछ एंजाइम इंट्रोड्यूस करना पड़ता है, हमें आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि कहाँ पर कौन से जीन में प्रॉब्लम है और फिर उसके बाद से हम मॉडिफिकेशन कर देते हैं। हालाँकि इन सब चीज़ों को हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। हम लोगों ने देखा था ये हमारे बायो, अ, जो हम लोगों ने बात किया था बीटी कॉटन, या जो भी हम लोगों ने बैसिलस थुरिंगिएंसिस के बारे में बात कर रखा था, या फिर हम लोगों ने जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात कर रखा था, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रखा था। तो ये सारी चीज़ें हुई जो आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन या फिर जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर जेनेटिक एडिटिंग करते हैं, जिसके लिए हम लोगों ने S D N site directed nuclease technology वगैरह के बारे में डिस्कशन किया था, जहां पर हम लोगों ने S D N one, S D N two, S D N three ये सब डिस्कस किया था। लेकिन इन सब के अलावा एक और टर्म होती है जिसे हम लोग बोलते हैं एपिजेनेटिक्स। एपिजेनेटिक्स का मतलब ये होता है कि जहां पर हमने कोई चेंज किया तो नहीं है, we have not done any changes, कुछ भी हम लोगों ने अलग से एक्सटर्नली नहीं प्रोवाइड किया है, लेकिन इन्वायरमेंटल इफेक्ट के कारण से हमारे शरीर में कुछ जेनेटिक चेंजेस देखने को मिलते हैं। ये जो जेनेटिक चेंजेस है, ये जो फिनोलॉजी है जो Environment के कारण से हो रही है, जिसमें हमने कुछ अलग से नहीं किया है, we have not done anything in the lab, इस पूरे प्रोसीजर, इस पूरे जेनेटिक चेंजेस को बोलते हैं एपिजेनेटिक्स। तो एपिजेनेटिक्स एक तरीके का ऐसा साइंटिफिक रिसर्च है जो ये दिखाता है कि हाउ एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस या फिर कैसे Environment इन्फ्लुएंस करती है on the children's experience actually affect the expression of their gene.
इसका मतलब ये होता है कि the genes are set in stone was been disproven. अब यहां पर नेचर वर्सेस नर्चर का केस आता है। लाइक नर्चर जो हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर जेनेटिक एडिटिंग के थ्रू करते हैं, और नेचर एक ऐसा है जहां पर नेचुरली चीजें चेंज होते रहती हैं। तो जो नेचुरली चीजें होती रहती हैं उसको हम लोग बोलते हैं एपिजेनेटिक्स, और जो नर्चर की जाती है उसको हम लोग बोल देते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर जेनेटिक एडिटिंग। तो यहां पर यही सारी बातें लिखी गई हैं। कहा गया है during development DNA that make up our gene accumulate chemical marks that determine how much or little of the gene is expressed. This collection of chemical mark is known as epigenome. The different experience children have rearranged in their chemical marks. जैसे मान लेते हैं सपोज हमने ट्विन को लिया, मान लेते हैं दो जुड़वा हैं, अब उनके अंदर जीन सेम सेम सा है, ठीक है, लेकिन उनके बिहेवियर में हमें चेंज देखने को मिलता है, उनके जो फिनोटाइप है उसमें चेंज देखने को मिलता है, हमें उनके जो हैबिट्स हैं, उनके जो चॉइसेस है उसमें डिफरेंस देखने को मिलता है, और कहीं ना कहीं this is what, uh, being called as epigenetics, और ये नेचुरल ड्रिवन, ड्रिवन होती है। तो ये जो चेंजेस होते हैं because of the environment, उसी को हम लोग बोल देते हैं एपिजेनेटिक्स। दूसरा टर्म आता है जिसको हम लोग बोल देते हैं सिंथेटिक Biology. सिंथेटिक Biology क्या, Biology क्या होती है? सिंथेटिक Biology का मतलब ये होता है कि जहां पर हम किसी भी चीज को डिजाइन करते हैं या फिर फैब्रिकेट करते हैं with the biological component and systems. अब ये हमारे जो बायोलॉजिकल कंपोनेंट एंड सिस्टम्स का मतलब क्या हो गया, जैसे, अ, डीएनए में चेंज लेकर के आना, या फिर किसी टिश्यू या ऑर्गन्स या फिर एंजाइम को यूज करके हम किसी नए तरीके के एलिमेंट को डिस्कवर करते हैं, बताते हैं, डिजाइन करते हैं। So designing, fabrication and redesigning of the existing biological system is called as synthetic biology. Synthesis का मतलब ये होता है किसी चीज को बनाना। तो सिंथेसिस आप जब कर रहे हैं विद द बायोलॉजिकल मींस, इसका मतलब ये हो गया कि हम बायोलॉजिकल तरीके से किसी नई चीज को डिजाइन कर रहे हैं या फिर फैब्रिकेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो बायोलॉजिकल इंजीनियरिंग और इंफॉर्मेटिक्स होती है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तमाम चीजें आप यूज कर सकते हैं जो कि बायोलॉजिकल होती हैं, जैसे सेल हो गया, डीएनए हो गया, प्रोटीन्स हो गए, एंजाइम्स हो गए, टिश्यूज हो गए, एटसेट्रा एटसेट्रा। इसके बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हमें देखने को मिल जाते हैं। अगर हम इस एप्लीकेशन के बारे में अगर बात करें तो ये Biology में, सिस्टम्स Biology में, बायोइन्फॉर्मेटिक्स में, मैथमेटिक्स में, Chemistry, Biotechnology, इंजीनियरिंग, लगभग लगभग हर जगह पर ही यूज़ कर ली जाती है। अब जैसे मान लेते हैं सपोज आप बात कर सकते हैं स्टेम सेल के बारे में, तो स्टेम सेल का मतलब क्या है कि जहां पर हम किसी डीएनए मटेरियल को या जेनेटिक मटेरियल को हम उठाते हैं और फिर अल्टीमेटली उसे एक स्टेम के तरीके से नर्चर करते हैं, उसे डेवलप करते हैं और फिर अल्टीमेटली एक बॉडी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो हमने क्या किया, with the help of the stem या फिर डीएनए या जेनेटिक मटेरियल, हमने क्या किया कि उसे एक फुल बॉडी में कन्वर्ट कर दिया है। तो ये एक तरीके से सिस्टम Biology या फिर Biology आप बोल सकते हैं। सिमिलरली से तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं कि किसी एक जेनेटिक मटेरियल को उठा करके निकाल सकते हैं, सेपरेट करेंगे, सेपरेट करने के बाद में we can store it, store करने के बाद में हम उस जेनेटिक मटेरियल से एक दूसरे मतलब, सेम टाइप का जो भी कैटेगरी होगा या सेम टाइप का जो भी फाइलम निकल करके आएगा उसको हम लोग आइडेंटिफाई कर सकेंगे। तो ये बायो इन्फॉर्मेटिक्स का केस हो जाएगा। सिमिलरली इसी तरीके से मैथमेटिक्स का भी केस हो सकता है। मतलब कुल मिलाकर के यहाँ पर बातें यह है कि with the help of a, sequence और जेनेटिक मटेरियल या फिर किसी भी तरीके की बायोलॉजिकल एलिमेंट को अगर आप निकाल करके लेकर के आते हैं और फिर उसके बाद से उससे रिलेटेड तमाम काम करते हैं तो वो एक बायोलॉजिकल सिंथेसिस का एग्जाम्पल बन जाएगा। तमाम तरीके के हम लोग डिसीजेस वगैरह को यहाँ से हम लोग सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, फार्मास्यूटिकल में हम लोग लेकर के आ रहे हैं, तो ये सारी बातें आ रही हैं। हालाँकि देखिए सिंथेटिक Biology का अपना चैलेंज बहुत ज़्यादा है और ये सारे चैलेंज आप जो जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम लोगों ने डिस्कस किया था सेम वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। ये स्टार्ट होती है सिंथेटिक Biology के डेवलपमेंट से ही। जैसे हमने अगर मान लेते हैं कि कोई भी नए तरीके की डेवलपमेंट की है, जैसे बीटी ब्रिंजल या बीटी, बीटी कॉटन तो ठीक है, बट बीटी ब्रिंजल ही हो गया, या फिर मान लेते हैं बीटी शुगर केन हो गया, या फिर इस तरीके की कोई और बात है, बीटी मस्टर्ड, कुछ भी इस तरीके की बातें हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने देखा है कि जो civil society organisations they are opposed to this synthetic development, कहीं ना कहीं इसके खिलाफ हो जाते हैं। और उसके पीछे तमाम कारण है, सेफ्टी नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, किसी नए तरीके का पैथोजन अटैक हो सकता है, नए तरीके के बायोलॉजिकल वेपन बन सकते हैं, सोशल और तमाम एथिकल प्रैक्टिसेस का भी यहाँ पर वायलेशन पॉसिबल होगा। तो कहीं ना कहीं if we are going against the nature then nature will react back, और जो नेचर रिएक्ट बैक करेगा वो हमें नहीं पता है। This is very unexpected area. ये जो अनएक्सपेक्टेड एरिया है इसी के तौर पर इन्वायरमेंटलिस्ट और जितने भी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के लोग हैं वो इसके अगेंस्ट में रहते हैं, और इसी वजह से कहीं ना कहीं सिंथेटिक Biology का हम लोग पूरी मतलब फुल पोटेंशियल पर हम यूज नहीं कर पा रहे हैं, हमें इसे पायलट प्रोजेक्ट के बेसिस पर ही देखना पड़ जा रहा है। नेक्स्ट हमारे पास में इसी तरीके से टर्मिनोलॉजी आती है बायोसेंसर को लेकर के। बायोसेंसर का मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं, सेंसर का मतलब क्या होता है? सेंसर का मतलब होता है कोई एक डिवाइस या कोई एक एलिमेंट हम लगा देते हैं, जब भी उस डिवाइस में किसी तरीके का चेंज अगर देखने को मिलता है तो फिर वो बीप करना शुरू हो जाएगा या फिर कुछ ना कुछ सिग्नल देना शुरू हो जाता है। जैसे मान लेते हैं मोशन सेंसर है, तो मोशन सेंसर एक लाइट आती है, आजकल तो खैर, अ, तमाम एलईडी लाइट्स और इस तरीके से ब्लूटूथ डिवाइस, मतलब कि कुल मिलाकर के एक स्मार्ट बल्ब का कंसेप्ट आ चुका है। उस स्मार्ट बल्ब में यही है कि अगर वो किसी तरीके की वाइब्रेशन या किसी तरीके का मोशन डिटेक्ट करता है तो फिर वो ग्लो करना शुरू कर देता है। तो यही सेम चीज होती है हमारे, हमारे बायोसेंसर में भी। बायोसेंसर का मतलब कि कई सारे हमारे पास में बायोलॉजिकल, अ, टूल्स होते हैं या बायोलॉजिकल इनपुट्स होते हैं, जैसे हो गया वही आपका ऑर्गेनल्स हो गए, टिश्यूज हो गए, डीएनए मटेरियल हो गया। तो ये जितने भी हमारे पास में बायोलॉजिकल इनपुट्स होते हैं, इन बायोलॉजिकल इनपुट्स को अगर हम सेंसिटिव बायोलॉजिकल एलिमेंट के तौर पर यूज करें तो फिर हमें जो भी सिग्नल निकल करके आता है या फिर जो भी डिटेक्शन यहां पर निकल करके आता है, इसे ही हम लोग बोलते हैं बायोसेंसर्स। तो बायोसेंसर में हमारे पास में पहले तो एक टिश्यू या ऑर्गेनिजम्स या ऑर्गेनल या सेल रिसेप्टर, एंजाइम, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए और इसे हम लोग किसी ना किसी बॉडी में इंजेक्ट करेंगे और इंजेक्ट करने के बाद में हमें जो भी चीज़ें निकल करके आती हैं उसी को हम लोग बोल देते हैं बायोसेंसर। अब ये जो बायोसेंसर है वो तमाम जगहों पर यूज़ किया जाता है। तमाम जगहों का मतलब जैसे हम इंडस्ट्रीज़ में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, किसी भी ड्रिंक या फिर किसी फूड को डिटेक्ट करने के लिए, उसकी क्वालिटी को चेक करने के लिए। सिमिलरली मेडिसिन्स में यूज़ कर सकते हैं, हम मिलिट्री में भी यूज़ कर सकते हैं, नर्व एजेंट या फिर किसी को अगर सपोज, अ, एनेस्थीसिया वगैरह दिया गया है तो हम उसको यूज, अ, देख सकते हैं कि किस डिग्री का एनेस्थीसिया है। इसके अलावा हम लोग डोमेस्टिक वर्क में भी कई बार यूज़ कर सकते हैं, प्लस इंसुलिन लेवल वगैरह को चेक करने के लिए भी इसको यूज़ किया जा सकता है। तो इसके अपने आप में बहुत सारे एप्लीकेशन पार्ट आ जाते हैं। अब यहां पर अगर बात करें तो ये कुछ कंपोनेंट्स ऑफ बायोसेंसर के बारे में दिखाया गया है और कुछ ट्रांसड्यूसर मतलब क्या तरीका अपनाया जाता है उसको लेकर के है। तो यही चीज़ है, जैसे सेल हो गया, एंजाइम हो गया, टिश्यू हो गया, एंटीबॉडी हो गया, न्यूक्लिक एसिड हो गया, इन सब का हम इस्तेमाल कर सकते हैं इन डिफरेंट फॉर्मेट, जैसे इलेक्ट्रोकेमिकल फॉर्मेट में, ऑप्टिकल फॉर्मेट में, थर्मल या फिर अलग-अलग फॉर्मेट में हम यूज़ कर सकते हैं। हालांकि देखिए ये सब इतना डिटेल जो दिया गया है वो ज़रूरत नहीं है, बस इसका एप्लीकेशन पार्ट आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन पार्ट में जब देखेंगे तो यहाँ पर देखिए जैसे 2012 में टूथ इनेमल बायोसेंसर बनाया गया था, 2012 में ही कॉन्टैक्ट लेंस बायोसेंसर बनाई गई है, 16 में कैलोरीमेट्रिक स्वीट बायोसेंसर बनाया गया है, फिर इंटीग्रेटेड बायोसेंसर्स बनाए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे बॉडी में जितनी भी चीज़ें चल रही हैं, जैसे पल्स मेज़र करना, अ, ब्लड प्रेशर मेज़र करना, या फिर, अ, बॉडी का टेम्परेचर मेज़र करना, हार्ट बीट को मेज़र करना, इंसुलिन मेज़र करना, तो ये जितने भी हमारे मेजरमेंट्स वगैरह होते हैं ये सब हम इस बायोसेंसर्स की मदद से ही कर सकते हैं और इस बायोसेंसर की मदद से हमें तमाम बातें देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट हमारे पास में इसी तरीके से एलिमेंट आ जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं बायोचिप। बायोचिप नाम से ही पता चल रहा है कि एक ऐसी इन, अ, मतलब कि, अ, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हम लोग डेवलप कर रहे हैं जो कि बायोलॉजिकल तरीके से बनाई गई हो। अब यहां पर हमें, अ, इन जो हमारी, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स है और जो हमारी ह्यूमन Biology है, इन दोनों का हमें मिक्सचर यहां पर देखने को मिलता है। अब यहां पर एग्जाम्पल के थ्रू जरा समझते हैं। कई बार क्या होता है कि जब हम किसी भी हमारे ऑर्गन की ऑपरेशन कर रहे होते हैं तो उस ऑपरेशन के दौरान में कुछ बहुत ही माइक्रोस्कोपिक लेवल की चीजें होती हैं। माइक्रोस्कोपिक छोड़िए, अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक लेवल की भी ऑपरेशन की जाती है। तो जो अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक लेवल की जब हम, म, ऑपरेशन वगैरह करते हैं तो वहां पर एरर होने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं, और अगर एरर हुआ तो there is a possibility that कि प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ सकती है। प्रॉब्लम का मतलब हो सकता है डेथ भी हो जाए। तो इन सब जगहों पर जहां पर बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी की ज़रूरत होती है और बहुत ही, अ, मतलब कह सकते हैं कि अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक लेवल पर हमें मा-, जब एक्यूरेसी की ज़रूरत होती है, वहां पर हम इस्तेमाल करते हैं रोबोटिक्स का, और वहां पर हम लोग यूज़ करते हैं इसी बायोचिप का। बायोचिप का मतलब ये हो गया थ्रू द ऑटोमेटिक मींस या फिर मशीन के जरिए, जिसे हम लोग बोल सकते हैं रोबोटिक्स के जरिए हम एक ऐसी चिप बनाते हैं जो कि बायोडिग्रेडेबल होती है। अब जैसे मान लेते हैं सपोज हमें कुछ, अ, चिप लगानी है बॉडी में, तमाम होते हैं, जैसे पेसमेकर एक होता है ना, सेम वैसे ही चिप टाइप की डिवाइस भी बनाई जा सकती है जो हमारे बॉडी में इंजेक्ट की जा सके। अब ये जो हमारे पास में चिप रहेगा ये एक बायोडिग्रेडेबल तरीके से बनाई जाएगी। जब हम इसे शरीर में इंजेक्ट करेंगे तो धीरे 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 अल्टीमेटली जो भी हमारा टारगेट एरिया है वहां पर जाकर के उस चिप को फिट कर देगा और फिर जो बाकी का मूवेबल मटेरियल था वो बायोडिग्रेड कर जाएगा और हमारी बॉडी को किसी तरीके का नुकसान नहीं होगा। सेम ऐसे ही एक बायोडिग्रेडेबल फ्रॉग बनाई गई थी। बायोडिग्रेडेबल फ्रॉग में क्या था कि एक छोटा सा मेढक टाइप का था, अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक लेवल का ही था, मतलब कि माइक्रोन में था इसकी साइज, और उस मेढक को हमारे शरीर में इंजेक्ट कर दिया जाता था। अब ये जो मेढक है उसमें एक चिप थी, वो मेढक जहां पर टारगेट एरिया सेट किया जाता था वहां जाकर चला जाता था, अल्टीमेटली चिप वहां पर फिट हो जाता था और जो मेढक था वो बायोडिग्रेड कर जाता था। तो ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है इसी को हम लोग बोलते हैं बायोचिप। तो बायोचिप एक तरीके का integrated circuit fabricated biological matter होता है, जिसे हम लिविंग मैटर भी बोल सकते हैं, जो कि किसी तरीके की हेल्थ है या फिर कोई सिग्नल है या फिर हम लोग तमाम, अ, इंटेलिजेंस एक्टिविटीज में भी इस बायोचिप का इस्तेमाल करते हैं। The term has also been suggested by the ICs manufacture using technique that mimic the way nature puts item together. It has been suggested that the human brain is actually nothing but more than a sophisticated computer, क्योंकि यहां पर भी तमाम न्यूरॉन्स होते हैं और वहां पर भी डेटा और जो इंफॉर्मेशन है वो इकट्ठा होती जाती है, न्यूरॉन्स में इकट्ठी होती जाती है, और ये जो न्यूरॉन्स है वो धीरे-धीरे डिस्ट्रॉय भी होते जाते हैं। So no matter how complex it is always build up from individual logic gate, whether the same can be said for the human brain remains to be seen. ये जो पूरी प्रोसेस है या ये जो पूरा का पूरा सिस्टम हम लोगों ने देखा, इसी को हम लोग बोल सकते हैं बायोचिप। तमाम चीजें यहाँ पर तमाम एप्लीकेशन के फॉर्मेट में हम लोग देख सकते हैं, चाहे वो ट्रैकिंग हो, इंटेलिजेंस हो, फाइनेंसेस हो, डेमोग्राफी हो, तमाम बातें हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं। हालांकि इस तरीके का अगर क्वेश्चन आए तो आप वहां पर ऑप्शन में देखिएगा, you will get, uh, nearly all the options correct. जो मोर देन वन करेक्ट में अगर आएगा तो वहां पर सारी ही चीजें करेक्ट पाई जाएंगी। ये बड़ा ही जनरल सा सेंस रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास में इसी तरीके से आती है बायोसिग्नेचर। बायोसिग्नेचर क्या चीज है, आप जरा पहले सिग्नेचर मतलब समझिए। What is the meaning of signature? Signature का मतलब होता है जो आपको एक प्रूफ दे। प्रूफ का मतलब ये हो गया, जैसे मान लेते हैं कि कोई एक एक्टिविटी हुई थी, उस एक्टिविटी में हमने सपोज किसी बैक्टीरिया या किसी लिपिड या आइसोटोप या किसी एलिमेंट को पकड़ा और वो एलिमेंट अपना पास्ट बता रहा है कि किस प्रोसेस के थ्रू या किन किन इवेंट्स के थ्रू ये हमारा एलिमेंट या फिर जो भी, अ, इनपुट हमने लिया है वो गुजरा है। तो ये जो पूरा ट्रैक रिकॉर्ड बताना है इसी को बोलते हैं सिग्नेचर। और जब ये बायोलॉजिकल तरीका हम लोग अपना लेते हैं तो उसको बोल देते हैं biosignature, as simple as that. तो बायोसिग्नेचर का मतलब हो गया कि कोई एक ऐसा सब्सटेंस, चाहे वो एलिमेंट हो, आइसोटोप हो, मॉलिक्यूल हो या फिर कोई भी बायोलॉजिकल एलिमेंट हो, जब वो अपने पास्ट या फिर प्रेजेंट लाइफ का एक प्रूफ बताना शुरू कर देता है तो उसी को हम लोग बोल देते हैं कि वो एक बायोसिग्नेचर है। बायोसिग्नेचर तमाम जगहों से निकाला जा सकता है, न्यूक्लिक एसिड से, लिपिड प्रोफाइल से, या फिर प्रोटीन से, अमीनो एसिड से, एटसेट्रा एटसेट्रा। कई बार हम लोग अगर आप टेस्ट वगैरह करवाएँगे, लैब टेस्ट वगैरह करवाया जाता है, तो वहां पर भी हम लोग क्या देखते हैं, लैब ट्यूब लिपिड प्रोफाइल देखते हैं। और, अ, सपोज मान लेते हैं आप शुगर करा रहे हैं तो H B A one C होती है, तो वो बेसिकली आपके पास्ट रिकॉर्ड को ही बता रही है, पिछले तीन महीने का शुगर का आपका डेटा बता दे रही है कि कितना आपका शुगर रहा है। तो एक तरीके का ये बायोसिग्नेचर आप बोल सकते हैं। तो ये बायोसिग्नेचर के सिंपल फॉर्मेट हो गए। और कहीं ना कहीं जो होता है बैक्टीरिया, आर्किया, इन सब चीज़ों को हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं फैटी एसिड को, अ, डिटेक्ट करने में या बॉडी के डिग्रेडेशन के लिए, या तमाम बातें यहाँ पर हो सकती हैं। बायोसिग्नेचर का मतलब ऐसे समझिए बस कि एक तरीके से ये प्रेजेंट और पास्ट रिकॉर्ड बता रहा है अपने एलिमेंट को एनालाइज कराने के बाद। सो ये बाकी की इंफॉर्मेशन दी गई है, हालांकि इतना डिटेल आपको ज़रूरत नहीं है, ये जस्ट इंफॉर्मेशन के तौर पर आपको दिया गया है, बट ठीक है, you can read this and you can understand this. Now next portion is biogenerics. Generic के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जेनरिक दवाएं आती हैं, जेनरिक मेडिसिन आती हैं। जेनरिक मेडिसिन क्या होती है? जेनरिक मेडिसिन बड़ी ही सिंपल होती है। पहले शुरू में क्या होता है कि अगर कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी है तो अपने कंपोजिशन और अपने टेस्टिंग के बेसिस पर अल्टीमेटली एक ड्रग बनाती है, एक दवा बनाती है। इस दवा को बनाने में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है, तो फिर सरकार ये कहती है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इनफैक्ट ये कहता है कि आप एक काम करो, जो भी आपने खर्चा पानी लगाया है आप पेटेंट ले लो, पंद्रह साल की आपको पेटेंट मिल जाएगी, फाइव ईयर और एक्सटेंड करा सकते हैं आप, और उस पेटेंट के दौरान में आप अपने जो भी ड्रग प्राइस है उसको आप मतलब निर्धारित कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर ड्रग प्राइस को निर्धारित करने में फार्मास्यूटिकल जो हमारे यहाँ पर मतलब समझिए इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, फार्मास्यूटिकल इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल के अंडर में आती है, वो रेगुलेट भी कर रही होती है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्राइस कुछ भी रख देंगे, obviously it should be genuine obviously, और साथ में जो भी पेटेंट के लिए आपने जो भी खर्चा पानी किया है उसको देख करके ही ये प्राइस निर्धारित की जाती है। खैर जो भी प्राइस हो गई वो तो मार्केट में बिकना शुरू हो जाएगा, पंद्रह साल तक ऐसे ही बिकेगा, अगले पाँच साल के लिए एक्सटेंशन आपको मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद से ये जो दवा है उसका पेटेंट खत्म हो जाता है। और जब पेटेंट खत्म हो जाता है तो अब उस दवा की तो कुछ खास वैल्यू रह नहीं गई, अब तो केवल कंपोजिशन जो है उसमें कितना अमाउंट मतलब कितना एलिमेंट कैसे पोर्शन में मिला है बस उसी का ही खर्चा आएगा। तो अपने आप से जो दवा हज़ार पंद्रह सौ की होती थी वो अचानक से सौ डेढ़ सौ रुपये पर आ जाती है, क्योंकि अब उसका पेटेंट खत्म हो गया, अब उसकी जो रियल कॉस्ट है केवल और केवल वही लगेगी।
तो ये बन जाता है हमारा जेनरिक दवा, जेनरिक ड्रग बन जाती है। जब दवा जो होती है उसका पेटेंट खत्म हो जाएगा तो हम लोग बोल देंगे that medicine has now generic medicine, वो जेनरिक में बदल गई है। तो बायोजेनरिक क्या होता है? बायोजेनरिक भी सेम ऐसे ही होता है। बायोजेनरिक एक तरीके की बायोलॉजिकल ड्रग ही होती है जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स या फिर इन्हीं के डेरिवेटिव्स से ही मिलकर के बनाई जाती है। अब ये जो बायोलॉजिकल या फिर बायोजेनरिक्स होती हैं ये कई तरीके की बीमारियों को दूर करने में मदद करती हैं, जैसे एच आई वी, एड्स, अल्जाइमर्स, इन सब चीज़ों में यूज़ की जाती है। बेसिकली आप ऐसे समझिए कि बायोजेनरिक्स भी एक तरीके की बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स से बनी हुई ही जेनरिक दवा है जो कि तमाम, जो कि तमाम बीमारियों को दूर करने में हेल्प करती है। जैसे, अ, रिकॉम्बिनेंट इंसुलिन का केस हो गया, या फिर आपके, अ, मतलब, अ, जितने भी, अ, बाकी की बीमारियां वगैरह हो गई उनको लेकर के हो जाता है। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं वो आप समझ सकते हैं, it is a kind of biogenerics. Next हमारे पास में होता है बायोलॉजिकल वेपन्स को लेकर के। अब बायोलॉजिकल वेपन का तो आपने कई बार एग्जाम्पल सुना होगा, कई जगहों पर यूज किया गया, जैसे फ्रेंच रिवोल्यूशन के दौरान में बायोकेमिकल या बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया गया था। सिमिलरली, अ, जो नॉर्थ कोरिया है वहाँ पर भी, अ, इस्तेमाल किया गया था। तमाम इस तरीके के टेररिस्ट एक्टिविटीज़ भी की गई थी बायोलॉजिकल वेपन्स के ज़रिए, जैसे एंथ्रेक्स का किया गया था। तो ये जितने भी हमारे पास में एलिमेंट्स होते हैं जो कि बायोलॉजिकली हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं उसको बोलते हैं बायोलॉजिकल वेपन्स। इनफैक्ट आप लोगों ने मूवी देखी होगी, अभी रिसेंट में ही मूवी आ रखी थी पठान, उसमें भी बायोलॉजिकल वेपन का ही डेवलपमेंट किया जाता है। इनफैक्ट कई सारी ऐसी मूवीज बनाई गई हैं जहां पर बायोलॉजिकल वेपन्स और उसके नुकसान के बारे में बताया गया था। बायोलॉजिकल वेपन ऐसा कहा जाता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान में भी यूज़ की गई थी, जर्मनी के द्वारा भी यूज़ की गई थी और जो नाजीज वगैरह थे उनके भी खिलाफ में यूज़ की गई थी। तो तमाम यहाँ पर बातें आ जाती हैं। तो these are the main things. ये लोग जो है इन सारे एलिमेंट के जरिए बायोलॉजिकल वेपन्स वगैरह तैयार किए जाते हैं। जैसे एक हो गया एंथ्रेक्स। ये जो एंथ्रेक्स है वो बेसिकली सॉइल में पाई जाती है, जमीन में पाई जाती है और ये बैक्टीरिया, अ, मतलब बैक्टीरिया के द्वारा ही कॉज की जाती है। बैक्टीरिया का नाम लिखा गया, हालांकि इतना ज़रूरत नहीं होगा, हमारे लिए कभी exam में आएगा नहीं, लेकिन just for the sake of your information you can study this. So it is one of the deadliest agent to be used as a biological weapon. इसका इस्तेमाल कई तरीके से किया जा सकता है, फूड में मिला करके, वाटर में, स्प्रे में, पाउडर में। इनफैक्ट जो एंथ्रेक्स की पॉइजनिंग की गई थी वो लिफाफे में की गई थी। जैसे इन्वेलप आता है तो इन्वेलप में लिख दिया जाएगा कि हाँ ठीक है फला जगह से आया है, और फिर अल्टीमेटली पोस्ट कर दिया जाएगा। अब ये जो पोस्ट बेसिकली अफगानिस्तान में, ईरान के एरिया में ये, अ, पॉइजनिंग की गई थी। अब जैसे ही ये लिफाफा खोला जाएगा वैसे ही जो एंथ्रेक्स है वो हमारे बॉडी के शरीर में स्किन पे आ गया। स्किन पे आने के बाद में हमारे बॉडी में चला जाएगा। अब वो लिफाफे में था कुछ नहीं, लेकिन वो एंथ्रेक्स की पॉइजनिंग कर दी गई है और कहीं ना कहीं ये फिर बॉडी में चला गया और धीरे धीरे ये पूरे के पूरे मतलब वही है बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन का केस हो जाएगा और अल्टीमेटली ये पूरे एरिया में फैल जाएगी।
और इस तरीके से यहाँ पर पॉइजनिंग हो जाती है। तो दिस इज बायोलॉजिकल, uh, वेपन। दूसरी होती है इसी तरीके से बॉटुलिनम, अ, टॉक्सिन, ये भी जो होती है आपकी वाटर में पाई जाती है प्राइमरली, और, अ, बेसिकली, अ, जो प्रॉब्लम होती है वो बैक्टीरिया के कारण से होती है, जिसको क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिज्म का भी नाम बोलते हैं। बॉटुलिज्म बेसिकली यहाँ पर जो है बीमारी का नाम होता है, ह्यूमंस में फैलती है और ये एक तरीके से कह लीजिए कंटेमिनेटेड फूड और कंटेमिनेटेड वाटर के फॉर्मेट में हो जाती है। सो जापान के प्रिजनर्स में during the occupation of Manchuria ये यूज़ की गई थी। सिमिलरली इसी तरीके से और भी है, एफ्लाटॉक्सिन वगैरह है जो इराक में यूज़ की गई थी, डिफरेंट, uh, वेपन के फॉर्मेट है। एफ्लाटॉक्सिन ये एक तरीके से, हालांकि बैन तो सारी है, बट एफ्लाटॉक्सिन अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डिजास्ट्रस मानी जाती है, तो ये काम किया गया था। सिमिलरली इसी तरीके से, सिमिलरली इसी तरीके से हमारे पास में एक और है, दैट इज फ्रांसिला, uh, ट्यूलेंसिस। तो ये सोवियत, अ, यूनियन साइंटिस्ट के द्वारा ये बताया गया था, Nazis army of the Germany by the Soviet Union army in the battle of Stalingrad of World War two, इस दौरान में ये हमारा यूज किया गया था। केवल और केवल नाम याद रखिएगा, ठीक है, और थोड़ी सी बस कहानी याद रखिएगा। आपको यूट्यूब पर ऐसी तमाम कहानियां भी मिल जाएंगी जो कि बायोलॉजिकल वेपन को और उसके डिजास्टर्स को बता रही होंगी। छोटे-छोटे जो होता है आपको शॉर्ट वीडियोस वगैरह में मिल जाते हैं, लेकिन खैर आप यहाँ से थोड़ी सी आपको जानकारी रहेगी कि आखिर में क्या चीज़ें होती हैं। ये जो बायोलॉजिकल वेपन है वो हमारे लिए काफ़ी अपने आप में बड़ा और काफ़ी डिजास्ट्रस होता है, और इसी वजह से हम लोग इसको कई सारे कैटेगरी में भी डिवाइड करके रखे हैं। जैसे कैटेगरी नंबर ए अगर बोलेंगे तो ये हाई प्रायोरिटी एजेंट होते हैं, जिसमें हम एंथ्रैक्स को रखे हैं, जैसे इबोला वायरस हो गया, इसको हम लोगों ने कैटेगरी ए में रखा है। यहाँ पर हाई मोर्टेलिटी होती है और disseminate easily, need special action, बहुत तेजी से फैलता है एक्चुअली। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखे गए, एंथ्रैक्स बस ध्यान रखिएगा। सिमिलरली कैटेगरी बी आती है, कैटेगरी बी में एक मॉडरेट प्रायोरिटी होती है और इस मॉडरेट प्रायोरिटी में मतलब उतना मॉर्बिडिटी नहीं है, डिसेमिनेशन भी उतनी नहीं है। और लास्ट में आ जाती है category number C, low priority agent होती है, येलो फीवर वायरस वगैरह हो गया, हैंटा वायरस का नाम आप लोगों ने सुना होगा, आसानी से प्रोड्यूस कर दी जाती है और कहीं ना कहीं जो होती है मोर्टेलिटी रिलेटिवली कम है। सो बस कैटेगरी वाइज यहाँ पर हमें तमाम कैटेगराइजेशन देखने को मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो एप्लीकेबिलिटी है वो तीन अलग-अलग रेगुलेशंस पास किए गए हैं। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो है बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन 1972 वाला है। इसके अलावा बाकी दो और भी हमारे पास में रेगुलेशंस है, जैसे डब्ल्यू एच ओ की है international health regulation, United Nation Security Council resolution. तो ये हमारे पास में अलग-अलग यहाँ पर बोल लीजिए कि, अ, कन्वेंशंस बनाए गए हैं जो, जो कि इस बायोलॉजिकल वेपन को प्रोहिबिट करते हैं। और सबका पर्पस एक ही निकल करके आएगा कि आप जो बायोलॉजिकल वेपन्स है उनको प्रोहिबिट करें, उनको ख़त्म करें, उसकी स्टॉक पाइलिंग, उसके ट्रांसफ़र, किसी भी तरीके से बायोलॉजिकल वेपन अगर कहीं पर पाया जाता है तो उसे नष्ट कर दिया जाए, उसे वहीं पर डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। बाकी रिक्वायरमेंट्स वगैरह के बारे में ये सब उतनी ज़रूरत नहीं है, बस ठीक है। आप कब फोर्स में आया ये ध्यान रखिएगा। जैसे 1975 में बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन है, 1972 में इसको फॉर्म किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। बाकी इसके बहुत सारा डिटेलिंग जानने की ज़रूरत है, सच कुछ खास नहीं है।
नेक्स्ट हमारे पास इसी तरीके से आ जाता है हमारे पास में बायोमार्कर्स को लेकर के। अब बायोमार्कर क्या होते हैं? बायोमार्कर एक नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होता है, नेचुरल तरीके से, जैसे और जैसे सेल होती है, डीएनए होती है, टिश्यूज होती है, ऑर्गेनल्स होते हैं, ये सब एक तरीके से कहिए कि बायो, एक तरीके से कहिए कि ये सब नेचुरली अकर करने वाले एलिमेंट्स होते हैं। अब जैसे मान लेते हैं कि हमने सपोज कोई एक एक्स्ट्रा एलिमेंट डाला किसी बॉडी में, और वो एलिमेंट जैसे सपोज मान लेते हैं कि हमें टेस्ट करना है इंसुलिन की बॉडी में, तो हमने कोई एक्सटर्नल एजेंट बॉडी में या फिर ब्लड को सैंपल को लिया, उसमें हम लोगों ने कलर डिफाइन किया, कलर को अलग-अलग किया, लैब में जो टेस्ट करते हैं, और उसके बेसिस पर हमें पता चल जाता है कि इसका मतलब ब्लड काउंट कितना है, हीमोग्लोबिन कितना है, फिर जो प्रोटीन्स होती हैं, डब्ल्यूबीसी कितना है, आरबीसी कितना है, ये सारी चीज़ें सीबीसी की जो रिपोर्ट बेसिकली होती है, तो वो सारी चीज़ें हमें पता चल जाती हैं। हमें कैसे पता चला? हमने यहाँ पर ब्लड के सैंपल को उठाया था और जो भी एलिमेंट उसमें मौजूद होते थे वो सब के टेस्टिंग के बाद हम लोगों ने उसके पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूएंट की रिकॉर्ड हमने निकाल ली। तो ब्लड बन गया हमारा एक बायोमार्कर। उस बायोमार्कर में बेसिकली जो एंजाइम्स प्रेजेंट होंगे वो एक तरीके के बायोमार्कर बन गए, क्योंकि अब वो पूरे के पूरे बॉडी के जो स-, अ, मतलब जो सेल काउंट है या फिर जो हमारे बॉडी में जो ब्लड काउंट है उसको बता रहे हैं, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। एक तरीके से इंडिकेटर है बायोलॉजिकल स्टेट की। तो जहां पर भी पैथोजेनिक प्रोसेस होती है या फार्माकोलॉजिकल प्रोसेस होती है, वहां पर हम ये सब काम यूज कर लेते हैं। अब बायोमार्कर का इस्तेमाल कई जगहों पर किया जा सकता है, जैसे, जैसे यहीं पर लिखा हुआ है फार्माकोडायनेमिक रिस्पॉन्स, जहां पर भी जैसे मान लेते हैं सपोज ड्रग है, तो ड्रग को हमने इस्तेमाल किया, ठीक है, और फिर अल्टीमेटली हम लोग देख लेंगे उस ड्रग के इस्तेमाल करने पर बायोमार्कर पर क्या चेंज आ रहा है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल और लेते हैं, मान लेते हैं फंजाई है, तो एयर क्वालिटी अगर खराब होती है तो फंजाई वहां पर अपना कलर बदल देता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि एयर क्वालिटी इसकी ठीक नहीं है। सिमिलरली एल्गी हो गया, एल्गी के डेवलपमेंट से हमें पता चल जाता है कि वाटर जो है वो पॉल्यूट हो चुका है। तो ये सब एक तरीके से बायोमार्कर के तौर पर काम करते हैं। Similarly biomarker it is predictive. Similarly safety biomarker होते हैं, ससेप्टिबिलिटी रिस्क बायोमार्कर होते हैं, डायग्नोस्टिक होते हैं, मतलब हम लोगों को पता ये चल जाता है कि शरीर में किसी तरीके की बीमारी है कि नहीं है, मॉनिटरिंग बायोमार्कर होते हैं। तो ये सब कहीं ना कहीं जो होता है बायोमार्कर का मतलब यही हो गया कि अगर किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन अगर हमें कोई दे रहा है वो बन जाएगा हमारा बायोमार्कर। हाँ, ये बायोलॉजिकल होना चाहिए बस, दैट्स इट। लास्ट पोर्शन हमारे पास में आ जाता है बायो इंफॉर्मेटिक्स को लेकर के। बायो इंफॉर्मेटिक्स नाम से ही पता चल रहा है, something biological which contains information. तो जो भी बायोलॉजिकल एलिमेंट या जो भी बायोलॉजिकल इनपुट जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके रखा होता है उसी को हम लोग बोल देते हैं this is called as bioinformatics. इसका जो डेवलपमेंट है एक तरीके से कहिए जैसे डेटाबेस हो गया, एल्गोरिदम हो गया, या जितने भी तरीके के स्टैटिस्टिकल ऑब्जर्वेशन वगैरह होते हैं, इन सबको एक साथ मैनेज करके रखना, एनालाइज करना इसी का काम होता है।
अब बायो इन्फॉर्मेटिक्स का मतलब जैसे एक तरीके से समझिए कि डीएनए की सीक्वेंसिंग करना, डीएनए की मैपिंग करना, डीएनए को हम लोग एनालाइज करना, फिर प्रोटीन की सीक्वेंसिंग करना, ये सारी चीजें जो होती हैं वो एक तरीके से बायो इन्फॉर्मेटिक्स हो गई। डीएनए अपने आप में खुद ही बायो इन्फॉर्मेटिक्स है because it is providing the information of the genetic sequence, और जो भी फिनोलॉजी या जो भी यहाँ पर चॉइसेस है वो सब कहीं ना कहीं बता देता है। तो इस बायो इन्फॉर्मेटिक्स का इस्तेमाल हम लोग कई जगहों पर कर सकते हैं, biology, stats, maths, engineering, computer science, Chemistry, biochemistry. मतलब अगर आप देखेंगे तो ये सारे सब्जेक्ट हालांकि अलग-अलग होते हैं, लेकिन ओवर द टॉप अगर आप देखेंगे तो अंत में ये सारे सब्जेक्ट एक दूसरे के साथ में कन्वर्ज करते हैं। कन्वर्ज इसीलिए करते हैं क्योंकि अल्टीमेटली हमारे इस पूरे के पूरे स्टडी, रिसर्च वगैरह का लास्ट अल्टीमेट गोल होता है सोसाइटी की जो प्रॉब्लम्स हो उनको ही दूर करना। तो ये हम लोगों ने सारे जितने भी पॉइंट्स थे, जो भी चीज़ें थी उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। जो डाउट रहेगा Telegram चैनल में आप लोग पूछ लीजिएगा। बाकी हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट, अ, सेशन में, और हमारा ये बायोटेक्नोलॉजी खत्म होता है और, अ, डिसीज़ वगैरह को लेकर के हम लोग डिस्कस कर लेंगे, और डिसीज़ की जितनी भी बातें हैं क्योंकि वो भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में काफ़ी आ रहा है, तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर स्टॉप करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much, bye bye.